हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में सुपर COMMANDO DHRUV का कॉमिक विशेषांक SHOW STOPPER। इंसान अपनी जिन दबी हुई भावनाओं व अतृप्त इच्छाओं को कभी व्यक्त नहीं कर पाता, वह अवचेतन मन में घर कर जाती हैं और अक्सर इंसान उन्हें स्वप्न के रूप में पूर्ण होता देख खुश हो लेता है। लेकिन क्या हो अगर आपके मन की इच्छाएं यथार्थ रूप में आपके सामने आ खड़ी हो? क्या हुआ ध्रुव, तुम हमको तुम हम सबको देखकर चौंक क्यों रहे हो? असंभव, ये कैसे हो सकता है? माँ, पिताजी और जुपिटर सर्कस के बाकी कलाकार तो वर्षों पहले आग में जलकर मर गए थे, यह सभी जीवित कैसे हो सकते हैं? अक्सर यथार्थ कल्पना से भी अधिक विचित्र व विचलित कर देने वाला होता है। यथार्थ हमें कुछ ऐसा दिखा देता है जो शायद हमारे अंतर्मन के किसी कोने में लंबे समय से दबा हुआ है, पर जिसे हम मात्र अपनी कल्पना मानते आए हैं। ध्रुव उठ जा बेटा, शो का टाइम हो गया है। माँ, राधा माँ आप? अरे तू ऐसे क्यों चौंक रहा है और मुझे माँ से राधा माँ क्यों बुलाने लगा तू? अभी दस मिनट पहले ही तो सोया था। अपने शो से पहले तू हमेशा दस मिनट की नींद लेता है। श-, शो? जुपिटर सर्कस में तेरा SHOW STOPPER वाला शो जो तू हमेशा मेरे और श्याम के साथ करता है। आ, आपके और पिताजी के साथ? जुपिटर सर्कस में? तुझे क्या हो गया है ध्रुव? तेरी तबीयत ठीक है क्या? ठीक नहीं है क्या? आ मेरे साथ। नहीं, ये नजरों का धोखा या मन की कल्पना नहीं, जीती जागती सच्चाई है। हेलो ध्रुव, शो के लिए बेस्ट ऑफ लक। सच्चाई जो अक्सर स्वप्न में आकर मन को विचलित करती थी। देख, मोटरसाइकिलिस्ट पवन का शो मौत का कुआं खत्म हो गया है। छुरेबाज रंजन और निशानेबाज सुलेमान भी अपना एक्ट दे चुके हैं। आज जब यह सच्चाई अनायास ही सामने आ गई है तो इस पर यकीन करना मुश्किल है। स्ट्रांग मैन हरकुलिस और रिंग मास्टर शेर खान तो अगले शो की तैयारी भी कर चुके हैं। आज दर्शकों की भीड़ और उत्साह दोनों को ज्यादा है ध्रुव, ऑल द बेस्ट। इनमें से कोई भी अगला शो शुरू नहीं कर पाएगा अगर इस शो का अंतिम एक्ट समय पर नहीं हुआ, जिसके लिए सारी जिंदगी मैंने अपने ख्वाबों में इस कल्पना के सच होने की दुआ मांगी है। ध्रुव, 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 तेरे पिताजी हमारा इंतजार कर रहे हैं। आओ ध्रुव, दर्शक कब से बेसब्र हो रहे थे कि कब आएगा उनका SHOW STOPPER। क्या आपके जीवन में कोई ऐसा क्षण आया है जब हकीकत ख्वाब जैसी और ख्वाब हकीकत जैसा लगने लगे? यह ऐसा ही क्षण है। इस एक क्षण में यह फर्क कर पाना मुश्किल है कि हकीकत क्या है और ख्वाब क्या। जब एक क्षण के लिए लगने लगे कि आप वास्तविकता में नहीं किसी ख्वाब में जी रहे हैं और अगले ही क्षण वास्तविकता आपको थाम लेती है, तो ख्वाब के अंधेरे छट जाते हैं। बाप रे, एक पल के लिए तो मुझे लगा कि ध्रुव नीचे गिरने वाला है। ये माँ बाप बेटा जब भी एक्ट करते हैं जान ही निकाल देते हैं। तर, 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 तर।
एक्ट करते करते सपना देखने लगे थे क्या? मुझे तो ये सब किसी सपने जैसा ही लग रहा है पापा। शायद मेरा अंतर्मन कहीं भटक गया था। तुम्हारी एक सेकंड की असावधानी आज सिर्फ़ तुम पर ही नहीं, हम सब पर भारी पड़ जाती ध्रुव। सपने और वास्तविकता में फ़र्क करना सीखो। अब बस भी कीजिए, कितना डांटेंगे मेरे बच्चे को? बेचारा वैसे ही परेशान है, दरअसल गलती मेरी ही है। मैं ही इसे ज़बरदस्ती एक्ट के लिए ले गई थी। इसकी तबीयत आज शाम से ही तुम बीच में मत बोलो राधा। तुम्हारे लाड़ प्यार ने ही इसे सर चढ़ा रखा है। पिताजी मुझे माफ़ कर दीजिए। आइंदा अपने दिमाग का नियंत्रण अपनी भावनाओं से हटने मत देना। मैं ध्यान रखूँगा पिताजी। ये सब क्या हो रहा है? मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं बहुत गहरी नींद से जागा हूँ। पर सोने से पहले की कोई भी बात मुझे याद नहीं आ रही। बस धुंधली धुंधली सी झलक मात्र है। अरे अकेले अकेले कहाँ जा रहे हो ध्रुव? हमें भी साथ ले लो, जहाँ जा रहे हो। <laughs> ठिंगू मास्टर? याओ! कमाल है ध्रुव, तुमने आज मुझसे हाथ कैसे मिला लिया? क्या तुम भूल गए कि मैं रोज तुम्हारी ओर हाथ बढ़ाता हूँ, पर तुम कभी मुझसे हाथ नहीं मिलाते? क्योंकि तुम्हें पता है कि मैं अपने हाथ पर यह करंट छोड़ने वाला मिनी शॉकर पहने रहता हूँ। आह, मैं वाकई भूल गया था टिंगू मास्टर। वैसे हम ये खेल कब से खेल रहे हैं? जब तुम पाँच साल के थे तब से, निरंतर रोज़ाना। गुड नाइट ध्रुव, कल मिलते हैं। मुझे कुछ ठीक ठीक याद क्यों नहीं आ रहा? सब कुछ धुंधला सा सपने जैसा। सपना हाँ ये शायद सपना ही है, पर ऐसा कैसे हो सकता है? सपने इतने सजीव और सिलसिलेवार नहीं हो सकते। यह काला लिबासधारी कौन है? यहाँ कैसे आया? पता नहीं, इसकी फ्रिक्वेंसी नहीं मिल रही। ऐसा कैसे हो सकता है? यह तो छोकरे के पीछे ही जा रहा है और हम इसे रोकने के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। ठेंगू मास्टर का दिया हुआ करंट का झटका बिल्कुल वास्तविक था, लेकिन करंट के झटके ने मेरे दिमाग में घुमड़ रही कुछ धुंधली आकृतियों को साफ़ कर दिया है। जुपिटर सर्कस के जलकर राख होने की आकृतियाँ। पेट्रोल पेट्रोल की गंध कहाँ से आ रही है? ये सब क्या हो रहा है? रोको इसे। रुक जाओ, कौन है वहाँ पर? हम कुछ नहीं कर सकते, अब तो ये लड़का ही कुछ कर सकता है। ऐसा लग रहा है जैसे पहले घटित हुई घटनाएँ खुद को पुनः दोहरा रही हैं। यहाँ तो मेरे कुछ करने से पहले ही गड़बड़ शुरू हो गई। सामने आने का यह मौका सही नहीं है। फ़िलहाल मुझे भागना होगा। मैं तो यहाँ से चुपचाप अपना काम करके निकल जाना चाहता था। थाक! जैसे ये सब पहले भी घटित हो चुका है, पर अब तेरा काम तमाम करके जाना पड़ेगा। वैसे भी ग्लोब सर्कस को बर्बाद करने में सबसे बड़ा हाथ तेरा है ध्रुव। ग्लोब सर्कस में जुपिटर सर्कस नामक ग्रहण आज तेरे साथ ही राख हो जाएगा। था जैसे इस भयानक घटनाक्रम का मैं पहले भी साक्षी बन चुका हूँ। वही चेहरा, वही वहशियत, ग्लोब सर्कस का स्ट्रॉन्ग मैन जुबिस्को। तेरे पास एक ही रास्ता है ध्रुव, तू मुझे रोकने की कोशिश कर ले या राख होते जुपिटर सर्कस को बचा ले।
मुझे यह नहीं पता कि बीता हुआ घटनाक्रम खुद को पुनः कैसे दोहरा रहा है, पर मैं इतना जानता हूँ कि इस बार मैं अपनी पिछली गलती नहीं दोहराऊँगा। आग फैलने से चारों ओर अफरा तफरी मच गई है। आग से डरकर बेतहाशा भागते जानवर खुद को या अन्य कलाकारों को कोई नुकसान पहुँचाए। इससे पहले ही इन्हें और फैलती हुई आग को काबू में करना होगा। मेरी बात सुनो, डरो मत, हम लोग मिलकर इस आग को रोकेंगे। तुगड़ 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 तुगड़। जुपिटर सर्कस की जलापूर्ति करने वाली इस पानी की टंकी के टूटने से आई बाढ़ आग रोकने के लिए पर्याप्त है। तुमने सही समय पर आग को बढ़ने से रोक दिया ध्रुव, कोई भी हताहत नहीं हुआ। मैंने पुलिस को फ़ोन कर दिया है, पुलिस फोर्स आती ही होगी। जब तक पुलिस फोर्स आएगी तब तक जुबिस को बहुत दूर निकल चुका होगा। पिताजी, मुझे खुद ही उसे रोकना होगा। इस घटनाक्रम ने मेरी धुंधली यादें शीशे की तरह साफ़ कर दी हैं। मुझे याद आ चुका है कि मैं कौन हूँ, पर ऐसा कैसे हो सकता है? मेरा क्राइम फाइटिंग करियर तो माँ पिताजी की मौत से ही शुरू हुआ था, पर माँ पिताजी जो जीवित हैं और जुपिटर सर्कस व उसके सभी कलाकार भी, इसका मतलब कि मैं अभी सुपर COMMANDO DHRUV बना ही नहीं। ध्रुव, हमारे पीछे आ रहा है बॉन्ड। यह काम मुझ पर छोड़ दो जुबिस्को, बॉन्ड का निशाना कभी नहीं चूकता। इस बार चूकेगा बॉन्ड, इस बार तेरा निशाना चूकेगा, लेकिन ध्रुव इस बार नहीं चूकेगा। ताक ता ता ता। काफ़ी ज़ोर कमा रहा है। लगता है जेल से पहला महीना शुरू, पहला महीना, पहले महीना भर हॉस्पिटल में भर्ती कराना पड़ेगा। तुम्हें भी हमारे साथ हेडक्वार्टर चलना पड़ेगा लड़के। तुमने तो कमाल कर दिया ध्रुव। पा, आ, आप? जिस समझ बूझ से तुमने जुपिटर सर्कस में लगी आग समय पर बुझाकर जान माल का भारी नुकसान होने से बचाया, वह काबिल तारीफ़ है। जुबिस्को ने अपना गुनाह कबूल कर लिया है और ग्लोब सर्कस के मालिक के खिलाफ गवाही भी दी है। उसी के कहने पर सर्कस में आग लगाई गई थी। हमने ग्लोब सर्कस के मालिक को गिरफ़्तार कर लिया है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि यह कौन सा साल है? यह 2012 है, पर तुम अचानक साल क्यों पूछने लगे? क्योंकि आज से तेरह साल पहले घटी ठीक ऐसी ही एक घटना में जुबिस्को ने ग्लोब सर्कस के मालिक के कहने पर जुपिटर सर्कस में आग लगा दी थी। उस घटना में कोई भी नहीं बच पाया था, सिर्फ़ एक ही लड़का ज़िंदा बचा था और वह मैं था। What nonsense! पिछले तेरह सालों से जुपिटर सर्कस इंडिया का नंबर वन सर्कस है और तुम इसके सुपरस्टार हो। मेरी बेटी श्वेता और मेरी बीवी रजनी तुम्हारी ज़बरदस्त फ़ैन है। शायद आज के हादसे ने तुम्हारे दिमाग पर गहरा असर डाला है। तुम्हें आराम की ज़रूरत है Dhruv. You may go now. विश्वास नहीं हो रहा। कल तक मैं कमिश्नर राजन का दत्तक पुत्र, श्वेता का भाई, रजनी का बेटा और राजनगर का रक्षक था। मेरे असली माता पिता राधा और श्याम वर्षों पहले जुपिटर सर्कस में लगी आग में जलकर मर चुके थे, लेकिन आज मेरे माता पिता जीते जागते मेरे सामने हैं और जिन कमिश्नर राजन ने मुझे गोद लेकर पिता का मार्गदर्शन व प्यार दिया, वो मुझे जानते तक नहीं। जुपिटर सर्कस कभी षड्यंत्र और हादसे का शिकार हुआ ही नहीं, पर ऐसा कैसे हो सकता है? क्या आज तक जो ज़िंदगी मैंने जी है वह एक चिरनिंद्रा का सत्य प्रतीत होता स्वप्न मात्र थी? मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जैसे मैं किसी लंबी नींद से जागा हूँ? क्या मैं कभी सुपर COMMANDO DHRUV था ही नहीं? क्या मैं हमेशा से SHOW STOPPER DHRUV था? मेरा दिल इस बात को मान लेना चाहता है कि मेरे माता पिता सगी साथी सभी जीवित हैं और उनके साथ मैं एक सुखद जीवन व्यतीत कर रहा हूँ।
कौन हो तुम? मुझ पर वार क्यों कर रहे हो? लेकिन मेरा दिमाग कुछ और ही कह रहा है। ताक! कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। और अरे, ये तो भाग रहा है, इसे रोकना होगा। मुझे यकीन है कि मेरे काफ़ी सवालों के जवाब इसके पास हैं। Okay mister Tom and Jerry. Okay mister Tom and Jerry खेलना बंद करें आप। ताक! तुम लोग ये क्या कर रहे हो, मैं जान चुका हूँ। शांति से अपने दोनों पैरों पर चलकर पुलिस स्टेशन जाना चाहते हो या स्ट्रेचर पर लेट कर? कर। चैन सौ काटेगा अपनी आरी से ध्रुव को छोटा छोटा काटेगा। ट्राई और लक। घर काट कटा। ध्रुव का छोटा छोटा काटना है, बहुत ही छोटा छोटा काटेगा चेन सॉ। किसी महापुरुष ने कहा है कि छोटी सोच इंसान को हमेशा छोटा ही बनाए रखती है। जीवन में कुछ बड़ा करना चाहते हो तो पहले अपनी सोच को बड़ा करो। खटा। थिंक बिग अब इसके मालिक की बारी है। काक। चेनसॉ काटेगा अपने आरी से ध्रुव का छोटा छोटा काटेगा। अस्थिमार की ध्रुव की हड्डियाँ। अस्थिमार को ध्रुव की हड्डियाँ चाहिए माला बना के पहनने को। हे हे हे, घोंगा लड़के का गला बहुत ही प्यार से घोटेगा। नहीं, फंदर के फंदों में फंस कर मरेगा ये लड़का। हे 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 कोई छुएगा नहीं इसे। चल्लू को ज़िंदा जलाना है ध्रुव को। ध्रुव ध्रुव क्या हुआ तुम्हें? तुम ठीक तो हो? तुम बेहोश कैसे हो गए? और तुम्हारे माथे पर ये चोट कैसी है? हाँ हरक्यूलिस, पवन, किसी ने मुझ पर हमला किया था। लो पानी पियो, बेहतर महसूस करोगे। किसने हमला किया था तुम पर? पता नहीं, मैं उसकी शक्ल नहीं देख पाया। शायद ग्लोब सर्कस का ही कोई आदमी होगा। मेरे विचार से हमें सर्कस वापस लौटना चाहिए। मुझ पर हमला करके वह शख्स अचानक भागा क्यों? राधा और श्याम तुम्हारे लिए परेशान हो रहे हैं ध्रुव। वैसे हम लोगों ने मिलजुल कर सर्कस एरिना और तंबू को दोबारा ठीक ठाक कर दिया है। क्या मुझ पर हमला करने का उसका मकसद सिर्फ़ मुझे बेहोश करना था? आप दोनों इस घटना के बारे में माता पिताजी से कुछ मत कहिएगा, वे दोनों बेवजह परेशान होंगे। जब मैं बेहोश हुआ तब मैंने खुद को सुपर COMMANDO DHRUV के रूप में देखा था। चेन सौ नामक बदमाश से लड़ते हुए, लेकिन मुझे इस नाम के किसी भी बदमाश के बारे में कुछ भी याद नहीं। सोचने वाली बात यह है कि मेरी यादों में crime fighter super commando Dhruv हूँ। लेकिन अगर यह सिर्फ़ मेरी कल्पना मात्र है और अपना अब तक का सारा जीवन मैंने जुपिटर सर्कस में ही बिताया है तो मुझे अपना यह अतीत याद क्यों नहीं है? कैसे हो तुम सब साथियों? क्री क्री, ची ची। हम सब ठीक है ध्रुव। आज तुमने हम सबको बचा लिया। हमें पता था कि हमारा बचपन का साथी हमें कभी कुछ नहीं होने देगा। यह सपना या नज़रों का धोखा नहीं हो सकता। नज़रों के धोखे को स्पर्श नहीं किया जा सकता और ना ही वह भावनात्मक जुड़ाव हो सकता है जो मैं इस जगह माँ, पिताजी और बाकी लोगों के प्रति महसूस करता हूँ। ध्रुव, तुम सारी रात सोए नहीं क्या? कोई बात तुम्हें परेशान कर रही है? माँ माँ कोई भी बात नहीं है। दरअसल मुझे अपना बीता हुआ कल याद नहीं है माँ।
अपने बचपन से लेकर किशोरावस्था की बातें याद हैं, लेकिन उसके बाद से लेकर अब तक का समय मैं बिल्कुल भूल चुका हूँ। अजीब बात है ध्रुव, ऐसा कैसे हो सकता है? तेरे जन्म से लेकर अब तक हम हर पल तेरे साथ रहे। आ मेरे साथ। ये एल्बम तेरे बचपन से लेकर आज तक के जीवन का हर पल इस एल्बम में कैद है। माँ ठीक कह रही है। इस फ़ोटो एल्बम में मेरे बचपन से लेकर आज तक के सभी महत्वपूर्ण पल कैद हैं। स्माइल ध्रुव, क्लिक। मेरे यानी SHOW STOPPER ध्रुव के जीवन के महत्वपूर्ण पल। ले, तेरा ये पल भी हमेशा के लिए संजो कर रख लिया मैंने। तेरे जीवन के किसी भी पल में हम तुझसे कभी दूर नहीं गए ध्रुव। इससे बड़ा सबूत और क्या होगा इस बात का कि मैं कोई सुपर COMMANDO ध्रुव नहीं हूँ। सुपर COMMANDO नहीं हूँ। Thanks माँ, अब मैं बेहतर महसूस कर रहा हूँ। अरे, पर सुबह सुबह कहाँ चल दिया तू? कम से कम नाश्ता तो कर ले। तेरे पसंदीदा आलू के पराठे और मटर पनीर बना रही हूँ। नाश्ता ठंडा होने से पहले लौट आऊँगा माँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं SHOW STOPPER के दूसरे भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।